Hydrogen peroxide को आप एज अ mouth wash इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी स्टोर से मिल जाता है। Hydrogen peroxide बॉडी के white blood cells, bacteria और दूसरे microbes को मारने के लिए नेचुरली बनाते हैं। ये बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म है, इन्वेडिंग bacteria, parasites, viruses या दूसरे माइक्रोब से बॉडी को बचाने के लिए। Hydrogen peroxide इन microbes की सेल मेम्ब्रेन्स और डीएनए को ऑक्सीडाइज कर देता है, सेल मेम्ब्रेन्स को डिस्ट्रॉय करता है। इसे यूज करने के बाद बॉडी इसे मुख्तलिफ एंजाइम्स के जरिए डिस्कार्ड कर देती है, क्योंकि इसकी एक्सेसिव प्रोडक्शन या सेल्स में एक्यूमुलेशन सराउंडिंग हेल्दी टिश्यूज को डैमेज कर सकती है। बॉडी hydrogen peroxide को डीकंपोज करके पानी H2O और ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर देती है। पानी सराउंडिंग टिश्यूज में एब्जॉर्ब हो जाता है, जज्ब हो जाता है और ऑक्सीजन ब्लड में भेज दी जाती है, जिसे एक्सहेलेशन में निकाल दिया जाता है। इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि इसे आप पी सकते हैं। Hydrogen peroxide को आप पानी में डाइल्यूट करके एज अ mouth wash इस्तेमाल कर सकते हैं। पिछली वीडियो में डिटेल में बात हुई। ये गम्स को प्रोटेक्ट करता है, सोर थ्रोट है तो आप इससे Gargle कर सकते हैं। इसमें आप एक tablespoon hydrogen peroxide को चार tablespoon पानी में मिला के तीस सेकंड के लिए वक्फे वक्फे से Gargle करें और तीस सेकंड के लिए मुंह में रहने दें। इसे निगलना नहीं है। आप इसे और बहुत सी चीजों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे पानी के साथ पचास परसेंट डाइल्यूट करके इससे सब्जियां और फल धो सकते हैं। कुछ देर के लिए सब्जियां इस पानी में भिगो दें, उसके बाद साफ पानी से धो लें। प्लांटिंग में सीड डिसइंफेक्शन के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, अच्छी ग्रोथ और सीडिंग हेल्थ इंप्रूव करने के लिए। ये छोटी सी वीडियो है जो मैं hydrogen peroxide के इस्तेमाल पे बनाना चाह रहा था। अपना ख्याल रखिए, आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।